अगर आपने आपके माइंड में नेगेटिव फीलिंग चलाया है 21 दिन से ज्यादा, तो आप परमानेंटली नेगेटिव फीलिंग करने ही वाले हैं। कि दुनिया में ऐसी कोई दवाई नहीं है जो आपके नेगेटिव एहसास को रिमूव करके आपके अंदर पॉजिटिव एहसास खड़ा कर दे। तो सबसे पहले अपने फीलिंग पर काम करना चाहिए। Depression एक एहसास है, Anxiety एक एहसास है, फोबिया एक एहसास है, जो आपके सबकॉन्शियस माइंड में ट्रांसफर हो चुका है तो आप मानसिक बीमारी के शिकार हो चुके हैं। अगर आपको इस मानसिक बीमारी से ठीक होना है तो आपको इस फीलिंग को दिमाग से रिमूव करना पड़ेगा, इस फीलिंग को सबकॉन्शियस माइंड से रिमूव करना पड़ेगा, डिलीट करना पड़ेगा और इसकी जगह पे आपको Positive Feeling यानी उत्साह, खुशी, प्रसन्नता, जोश, एक्साइटमेंट, कॉन्फिडेंस, ये सब एहसास आपको सबकॉन्शियस माइंड में ट्रांसफर करना है। इससे आपकी मानसिक बीमारी ठीक होती है परमानेंटली। और एक बात यह भी है कि दुनिया में ऐसी कोई दवाई नहीं है जो आपके नेगेटिव एहसास को रिमूव करके आपके अंदर पॉजिटिव एहसास खड़ा कर दे। आपके अंदर जो डिप्रेशन का एहसास आया उसको हटा के डिलीट करने वाला कोई मेडिसिन कभी बनने वाला नहीं है, ना आज भी ना कभी भी। आपके अंदर खुशी, प्रसन्नता, उत्साह पैदा करने वाला, आपके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्ड करने वाला कोई मेडिसिन कभी बन ही नहीं सकता। अगर ऐसा मेडिसिन बन सकता है तो लोग ऐसे ही मेडिसिन की जेब में रख के घूमेंगे। जब भी नेगेटिव फीलिंग आया, एक पिल्स ले लिया, खुश हो गए, पॉजिटिव हो गए। कॉन्फिडेंस टूट रहा है, एक पिल्स ले लिया, कॉन्फिडेंस बढ़ा दिया। तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं दुनिया में अगर ऐसा पिल्स, अगर ऐसी दवाई बनती तो। लेकिन आप भी जानते हैं कि ऐसा कोई मेडिसिन संभव ही नहीं है। तो इसका तरीका क्या है? उसका तरीका है Hypnotherapy Practice, जो आपको यहाँ दिखाया जाता है, जो प्रैक्टिस यहाँ से आपको कराया जाता है, समझाया जाता है, उसका आपको एहसास कराया जाता है कि जब आप थेरेपी लेते हैं तब आपके माइंड में क्या चलता है, क्या फीलिंग आता है। तो एक बात पक्की है, एहसास बदलने का एक ही तरीका होता है Hypnotherapy Practice. हाँ, इसके साथ कुछ सपोर्टेड प्रैक्टिस होनी चाहिए, जैसे एनएलपी है, सीबीटी है और कुछ ऐसे टास्क हैं, ऐसे गेम है जो आपकी इस फीलिंग को बदलते हैं। इसके लिए affirmation practice भी जरूरी है। तो ये सब तरीके हैं हमारी फीलिंग को बदलने के लिए और ये सब चीज़ें आपको परमानेंटली ठीक करती हैं आपकी कोई भी मानसिक बीमारी से। तो कोई भी व्यक्ति को अगर मानसिक बीमारी से ठीक होना है तो सबसे पहले अपने फीलिंग पर काम करना चाहिए, यानी कि माइंड में जो फीलिंग आपने स्टोर कर लिया है उसको डिलीट करके, रिमूव करके एक नया Positive Feeling सबकॉन्शियस माइंड में ट्रांसफर करना है और उसको 21 दिन से ज़्यादा बरकरार रखना होगा। कोई भी फीलिंग आपके माइंड में 21 दिन से ज़्यादा चलेगा तो ये परमानेंटली आपके माइंड का यानी आपकी लाइफ का हिस्सा बन जाएगा। अगर आपने आपके माइंड में नेगेटिव फीलिंग चलाया है 21 दिन से ज़्यादा तो आप परमानेंटली नेगेटिव फीलिंग करने ही वाले हैं। अब वो फीलिंग खत्म करना है तो आपको 21 दिन से ज़्यादा आपके माइंड में Positive Feeling क्रिएट करना है और उसको बरकरार रखना है।
आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, आप मानसिक बीमारी से ठीक हो जाएंगे। तो बस करना इतना ही है कि आपको किसी भी तरह से 21 दिन से ज़्यादा Positive Feeling आपके माइंड में कंटिन्यूस करना है विदाउट ब्रेक। ऐसा नहीं कि आप 4 दिन बहुत खुश हो गए, 3 दिन आप नेगेटिव हो गए, परेशान हो गए, 3 दिन में आपको इसके बाद आपको बहुत गुस्सा आया, आपके अंदर कुछ ऐसी डर घबराहट आ गई, कुछ दिन के लिए बहुत पावरफुल Positive Feeling आ जाता है और कुछ दिन के बाद डर घबराहट आ जाती है। यानी कि जब से आप Practice स्टार्ट करते हैं, इलाज स्टार्ट करते हैं, तो पहले दिन से 21 दिन तक आपका माइंड Positive Feeling में ही रखना है। बहुत सारे लोग ऐसे बात करते हैं कि आप 21 दिन कंटिन्यूस करने की बात करते हो, लेकिन एक दिन भी पूरा अपने आप को हम Positive Feeling में नहीं रख पाते। सुबह में पॉजिटिव है, दोपहर तक पॉजिटिव है, शाम को कोई ना कोई इश्यूज हो जाएगा, लफड़ा हो जाएगा, शाम को नेगेटिव हो जाएंगे। तो इस तरह से कोई मानसिक बीमारी का इलाज नहीं होगा, इस तरह से कोई आप मानसिक बीमारी को ठीक कर ही नहीं सकते। अब जरूरी ये है कि 21 दिन Positive Feeling चलाना ही चलाना है, 21 दिन Positive Feeling कंटिन्यूस रखना ही रखना है। अब तरीका क्या है? इसके लिए चाहिए रेगुलर Practice और पूरा दिन का Practice. अगर आप Practice कीप करते हैं तो आपको Negative Feeling आना शुरू हो जाएगा। जब तक आप कोई काम में व्यस्त है तो आपका फीलिंग नॉर्मल रहेगा, लेकिन जैसे ही आप फ्री होते हैं आपका दिमाग नेगेटिव चलना शुरू हो जाएगा, आपके माइंड से नेगेटिव थॉट्स अपने आप आने लगेंगे। तो आपको उसको किसी भी तरह से रोकना है, Positive Feeling में ट्रांसफर करना है और उसको बरकरार रखना है। इसके लिए चाहिए अलग-अलग practice, breathing practice, affirmation practice, NLP practice, CBT practice, therapy या हिप्नोथेरेपी, काउंसलिंग, ऐसी जो भी Practice है पूरा दिन आपको कंटिन्यूस करनी होगी 21 दिन से ज़्यादा। तरीका यह है कि आपको 21 दिन के लिए सेंटर पर आना है, हमारे साथ रहना है, पूरा दिन का आपको Practice दिया जाता है, पूरे दिन आपको पॉजिटिव रखने का शेड्यूल है, अलग-अलग Practice है। तो इस तरह से आप सेंटर पर 21 दिन पॉजिटिव रहने ही वाले हैं और 21 दिन से ज़्यादा आपने खुद को पॉजिटिव कंटिन्यूस किया तो मानसिक बीमारी से ठीक होना 100% तय है। तो जिंदगी तो बहुत आसान है, मज़ेदार है, बहुत पॉजिटिव। जिंदगी में ऐसे देखो तो खुशियां ही खुशियां हैं, कोई दिक्कत है ही नहीं। अगर कोई प्रॉब्लम रियल में है भी तो भी ज़्यादा आपको प्रभावित नहीं करेगी अगर ये तरीका आप इम्प्लीमेंट करते हैं। तो एक बात है, Positive Feeling में रखना, खुद को खुश रखना, खुद को खुश रखना, उत्साहित रखना, प्रसन्न रखना कोई मुश्किल बात नहीं है। हाँ, इसके लिए कुछ Practice लगती है, कुछ इम्प्लीमेंट आपको करना है कंपल्सरी।
आप रहेंगे, मुझे पूरा भरोसा है। दुनिया का कोई भी व्यक्ति अपने आप को पॉजिटिव रखना चाहता है, खुश रखना चाहता है, खुश रखना चाहता है, उत्साहित रखना चाहता है, रखेगा, रख सकता है पूरी जिंदगी के लिए, कोई दो राय नहीं है। लेकिन ऐसे ही हाँ बस मुझे खुश कर दो, बस मुझे पॉजिटिव बना दो, मेरे अंदर कॉन्फिडेंट आना चाहिए, ऐसे नहीं होगा। कुछ ना कुछ आपको Practice करना पड़ेगा रेगुलर, विदाउट ब्रेक। जो भी कुछ होगा आपके साथ, जो भी नेगेटिव होगा, जितना भी हादसा होगा, आप अपने आप को संभाल लोगे, क्योंकि आपने Practice ही ऐसा किया है। माइंड को कोई ज्यादा झटका नहीं लगेगा, कोई ज्यादा शॉक नहीं लगेगा, कोई ज्यादा आघात नहीं लगेगा, ये क्या हो गया, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, होता रहता है, यही आपका आंसर होगा अगर ये Practice आप रेगुलर करते हैं तो।